तो क्या जीटीएल को बाय करने का सही समय आ चुका है? क्या अब हमको जीटीएल बाय करना चाहिए कि ये हंड्रेड परसेंट तक का रिटर्न दे सकता है? तो इसका आने वाला फ्यूचर क्या होगा, ये हमको कितने तक का रिटर्न दे सकता है? तो चलिए इस वीडियो में जानते हैं। तो कैसे हो भाई लोग, आपका फिर से एक बार स्वागत है TechnicalBull चैनल में। और मैं आज आपका होस्ट बात करने वाला हूँ जीटीएल के बारे में। जीटीएल का फ्यूचर क्या हो सकता है, आने वाले समय कितने परसेंट का रिटर्न दे सकता है, क्या हमको इसमें अभी एंट्री लेनी चाहिए या नहीं। तो इस वीडियो पे बात करने से पहले आप फटाफट से चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हमारा एम है कि हम 1.99 के सब्सक्राइबर फटाफट से कर जाए। तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और आपका ज़्यादा समय न लेते हुए चलिए वीडियो की शुरुआत करता हूँ। तो क्या सही समय आ गया है जीटीएल को बाय करने? क्या अब हमको इसको, क्या अब हमको इसके शेयर्स खरीद लेने चाहिए या अभी भी रुकना चाहिए या होल्ड करना चाहिए? अगर हमने खरीद लिया तो इसको बाय करना चाहिए, सेल करना चाहिए या क्या करना चाहिए? तो ये सब जानने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि वीडियो एंड तक ज़रूर देखना ताकि आपसे कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस ना हो पाए। अगर आप जीटीएल के शेयर लेने वाले हो तो आपके लिए वीडियो इंपॉर्टेंट हो जाती है और आपको सारे नॉलेज अप टू डेट रहना पड़ेगा। तो इसमें वीडियो में मैं एंड तक बहुत सारी चीज़ें बताऊंगा, इसलिए वीडियो के एंड तक देखिए। तो ज़्यादा आपका समय न लेते हुए चलिए वीडियो की शुरुआत करता हूँ। इससे पहले कि मैं इसके टेक्निकल या फंडामेंटल एनालिसिस की तरफ बढ़ूँ, मैं आपको इसके अपडेट्स दे देना चाहता हूँ। आप देख सकते हैं जीटीएल में सात परसेंट तक की वैल्यू आज इंक्रीज़ होते हुए दिखी है, जो कि प्रेडिक्टेड थी कि इतनी इंक्रीज़ होगी। और आप यहाँ ईएमओ में देख सकते हैं कितने अभी बाइंग सेलिंग के लिए ऑर्डर्स लगे कि हमको सेल करना है। और आप यहाँ देख सकते हैं कि इसका हाई और लो आज का क्या था, point seven five, point six five. और आप देख सकते हैं कि यहाँ एक करोड़ बीस लाख के आसपास वॉल्यूम ट्रेड होते हुए दिखी है। तो जीटीएल में एक अच्छा समय है एंट्री लेने, क्योंकि इसका सपोर्ट लेवल और जो भी फंडामेंटल वो देख के तो ऐसा लग रहा है जीटीएल आने वाले समय में एक, एक से लेके वन पॉइंट टू फाइव के आसपास ट्रेड होता हुआ दिखेगा। आपके साथ मैं बीएसई का भी डाटा शेयर कर देना चाहता हूँ। आप बीएसई में देख सकते हैं zero point seven three rupees गए और आज यहाँ पे four point two nine percent तक अप हुआ है वैल्यू पहले से, जो कि है पॉइंट थ्री रुपीज़ के आसपास। और आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ भी बहुत बड़ी वॉल्यूम ट्रेड हुई, फिफ्टी टू लाख के आसपास यहाँ वॉल्यूम आज ट्रेड हुई है। यहाँ देख सकते हैं कि जीटीएल ने, GTL Infra ने अपने क्वार्टर रिजल्ट्स भी सेंड कर दिए हैं। तो आप जाके वेबसाइट पे देख सकते हैं क्वार्टर रिजल्ट्स।
आपको मैं इसका सपोर्ट लेवल ये सब दिखा देना चाहता हूँ। आप देख सकते हैं इसका सपोर्ट लेवल 1.6 के आसपास है, लेवल 2.63 के आसपास है और लेवल 3.62 के आसपास है। और रेजिस्टेंस इसका पहला रेजिस्टेंस है 0.72 के आसपास और दूसरा 0.73 और दूसरा तीसरा 0.77, जो कि अच्छी बात दिख रही है। और आप जैसा कि यहाँ देख सकते हैं ये इस बैंड के अंदर अभी आ चुका है, तो हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में ये लोअर सर्किट मार दे, लेकिन प्रोबेबिलिटी कम दिख रही है। हो सकता है आने वाले दिनों में ये और अपर सर्किट मार के ये जो आपको ग्रीन कलर का बैंड दिख रहा है इसके बाहर जाते हुए दिखेगा, तो वो किसी भी स्टॉक के लिए अच्छा होता है कि अगर वो ग्रीन बैंड के ऊपर चले जाए तो हो सकता है आने वाले टाइम पे, जैसा कि आपको यहाँ दिख रहा है कि ये संकेत भी दे रहा है कि ये इस बैंड के ऊपर जाने वाला है, तो ये ऊपर जाने, ये टेक्निकल एनालिसिस जो भी होता है वो पेनी स्टॉक्स पे अप्लाई नहीं होता है, क्योंकि पेनी स्टॉक्स पे ऑपरेटर गेम भी चलता है। टेक्निकल एनालिसिस पेनी स्टॉक पे अप्लाई नहीं होता, लेकिन हम प्रेडिक्ट करने के लिए ये देखते हैं, ये करेक्ट अप्लाई नहीं होता है पेनी स्टॉक पे, लेकिन तब भी हम फ्यूचर प्रेडिक्ट करने के लिए टेक्निकल एनालिसिस के बेसिस पे जाते हैं।
अगर मैं इस बैंड की बात करूँ तो यहाँ भी दिख रहा है कि ये अभी नीचे है, तो हो सकता है ये ऊपर जाएगा। मैं दोनों जगह की बात देख के बता रहा हूँ तो उसमें तो यही दिख रहा है कि ये ऊपर जाते हुए संकेत दिखा रहा है कि आप देख सकते हो यहाँ एकदम लो पे आ चुका है। अब लो पे आया तब इसको ऊपर तो जाना ही पड़ेगा, अभी ऊपर जाएगा। इसको बॉलिंजर बैंड बोलते हैं, आप भी सर्च कर सकते हैं। वहाँ से दिख रहा है कि अभी ये ऊपर की तरफ अपवर्ड ट्रेंड लेने वाला है। इस इससे ये लग रहा है कि अभी इस स्टॉक में बहुत अभी पोटेंशियल है, ये बहुत ऊपर जा सकता है। अगले तीन से चार महीने में आपको एक से लेके 1.25 के आसपास ये ट्रेड होता हुआ दिख सकता है ये स्टॉक। आप इस स्टॉक में हाई हाई रिटर्न और हाई इन्वेस्ट के आप जीटीएल में हाई रिस्क हाई रिवॉर्ड के चक्कर में जा सकते हैं, लेकिन इसमें ज़्यादा मत इन्वेस्ट कीजिएगा और इसमें पार्ट बाय पार्ट में टुकड़ों में इन्वेस्ट कीजिएगा। एक साथ कभी भी इन्वेस्ट मत कर देना, क्योंकि उससे आपको लॉस बहुत बड़ा हो सकता है अगर हुआ तो। और टुकड़ों में इन्वेस्ट करो तो आपको प्रॉफिट होगा और लॉस भी कम होगा अगर लॉस हुआ तो। तो इसलिए मेरी सलाह है कि इसमें एक साथ इन्वेस्ट मत करना, टुकड़ों में इन्वेस्ट करना, ताकि आपको ज़्यादा लॉस ना हो। अगर आपको हमारी ये छोटी सी मेहनत अच्छी लगी तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हमारा एम है 1.99 के सब्सक्राइबर का, तो फटाफट से सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।